दोस्तों, एलटी ग्रेड का विज्ञान का जो रिजल्ट है वो काफ़ी चौंकाता है, एक बड़ा सवाल पैदा करता है। अभी कुछ दिन पूर्व आपने सुना होगा कि किसी राजनेता ने ये कहा था कि उत्तर प्रदेश में प्रतिभाओं की कमी है, यहाँ योग्य अभ्यर्थी नहीं है। और ये जो परिणाम जारी हुआ है कुछ ऐसा ही सीन यहाँ पे क्रिएट करता है। जैसा कि आपको पता होगा कि विज्ञान विषय के अंतर्गत महिला शाखा अलग है और पुरुष शाखा अलग है, अलग अलग रिक्तियाँ इसमें जारी की गई थी। और मेल्स के लिए कुल 571 पद थे और फीमेल्स के लिए कुल 474। अगर आप 571 और 474 को ऐड करें तो ये लगभग आपका बनता है कितना, 1055 पद। और 1055 पद में से चुने कितने लोग, मतलब कि ये पद भरे कितने गए, 84, मात्र 84, मतलब 1055 पद रिक्त हैं और योग्य अभ्यर्थी मिलते हैं मात्र 84। बाकी के जो पद हैं उनको अग्रेणित कर दिया गया। अग्रेणित का मतलब कि अब ये जो पद होंगे वो अगली भर्ती में भरे जाएंगे। एक बड़ी बात यहाँ पर यह भी है कि पुरुषों में अगर देखा जाए तो 571 पद थे और उनमें परीक्षा में शामिल होते हैं ग्यारह हज़ार दो सौ चौरासी। महिला शाखा में कुल जो पदों की संख्या है वो है चार सौ चौहत्तर, परीक्षा में बैठती हैं चार हज़ार एक सौ बावन। लेकिन यहाँ पर कुल ग्यारह हज़ार दो सौ चौरासी में से चुने जाते हैं मात्र अस्सी अभ्यर्थी मेल में और चार हज़ार एक सौ बावन में से चुनी जाती हैं मात्र चार अभ्यर्थी फीमेल में। और इस तरह से बाकी के जो बचे हुए पद हैं इनको अग्रणित करने के बारे में बात की जा रही है। एक्चुअली में ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हो सकता है कि जैसा कि ये पहले डिक्लेयर नहीं किया गया था कि जो फाइनल मेरिट बनेगी 150 जो प्रश्न पूछे गए थे उसमें 30 प्रश्न जो थे वो जीएस के थे, बाकी के जो प्रश्न थे 120 प्रश्न, ये प्रश्न आपके विषय से संबंधित थे। तो संभावना इस बात की भी बनती है कि हो सकता है कि सेक्शनल कट ऑफ लगाई गई हो। हालांकि इसको पहले से क्लियर नहीं किया गया है, विज्ञापन में भी बात स्पष्ट नहीं है कि सेक्शनल कट ऑफ लगाई जाएगी या नहीं। ऑल ओवर यही माना जा रहा था कि सेक्शनल कट ऑफ नहीं होगी। तो अगर सेक्शनल कट ऑफ नहीं लगाई गई तो क्या ऐसा हो सकता है कि इतनी कम संख्या में लोग उत्तीर्ण हों? एक बड़ी बात और है, अगर आपने नोटिफिकेशन देखा होगा तो चलिए मैं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन ही दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन है, इसको आप ध्यान से देख लीजिए। ये नोटिफिकेशन जब जारी हुआ था तो 2018 में जारी हुआ था और ऑनलाइन आवेदन शुरू हो रहे थे 15 मार्च से। बाकी की चीज़ें मायने नहीं रखती हैं, डायरेक्टली मैं मुद्दे पर आता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं आप रिक्तियों की संख्या टोटल बताई गई थी दस हज़ार सात सौ अड़सठ और इसमें मेल्स के लिए पाँच हज़ार तीन सौ चौंसठ रिक्तियाँ थीं और फीमेल्स के लिए थी पाँच हज़ार चार सौ चार।
और यहाँ पर जो विज्ञान विषय है इसको हम देख लेते हैं मेल्स के लिए, तो कुल पाँच सौ इकहत्तर पद हैं टोटल, जिसमें जनरल के लिए थे दो सौ पचासी पद, ओबीसी के लिए एक सौ चौवन, अनुसूचित जाति के लिए एक सौ इक्कीस, अनुसूचित जनजाति के लिए ग्यारह और इसके बाद दिव्यांगों के लिए भी इसमें पद रिजर्व थे। और अब फीमेल के बारे में देख लेते हैं, तो फीमेल के लिए जो यहाँ पर पद हैं उसको भी जान लीजिए आप। कुल चार सौ चौहत्तर पद होते हैं, जनरल के लिए दो सौ सैंतीस, ओबीसी के लिए एक सौ अट्ठाईस, बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं। एक सेक्शनल कट ऑफ तो नहीं लगाई गई थी, लेकिन यहाँ पर यह कहा गया था कि एक कट ऑफ लगाई जाएगी और उस कट ऑफ के नीचे अगर कोई अभ्यर्थी अंक प्राप्त करता है तो निश्चित रूप से वो जो है मेरिट मेकिंग के समय उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। मैं यहाँ पर आपको स्पष्ट दिखा देता हूँ, जिसके बारे में यहाँ पर पहले ही बताया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये बताया गया था कि गलत उत्तरों पर दंड, ठीक है, यानी कि नेगेटिव मार्किंग होगी और प्रत्येक प्रश्न के लिए चार वैकल्पिक उत्तर हैं, गलत उत्तर देने पर एक तिहाई अंक काटा जाएगा, यानी कि तीन गलत जवाब देने पर आपका एक सही उत्तर का अंक कट जाएगा। और ये भी कहा गया था कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम दक्षता मानक यानी कि मिनिमम एफिशिएंसी स्टैंडर्ड तीस परसेंट था, यानी कि इन श्रेणियों के अभ्यर्थी यदि परीक्षा में तीस प्रतिशत से कम अंक प्राप्त करते हैं तो वो श्रेष्ठता या चयन सूची में सम्मिलित नहीं की जाएंगे, यानी कि इनको बाहर कर दिया जाएगा। और इसी प्रकार अन्य श्रेणियों के लिए अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम दक्षता रखी गई थी चालीस परसेंट, तो इसमें जनरल और ओबीसी दोनों शामिल थे, यानी कि जनरल और ओबीसी अगर एक सौ पचास का चालीस प्रतिशत हासिल नहीं कर पाएंगे तो उनको भी बाहर कर दिया जाएगा, ये बात कही गई थी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप देखें तो कुल मिला के साठ प्रश्न बनते हैं। तो क्या साठ प्रश्न भी लोग नहीं कर पाए जिसे सीटें भर सकें? निश्चित रूप से इसमें कहीं ना कहीं सेक्शनल कट ऑफ के लिए मन में संदेह आता है। हालांकि I am not very sure कि सेक्शनल कट ऑफ लगाई गई है या नहीं लगाई गई है और इतनी कम संख्या में अभ्यर्थी क्यों जो है पास आउट हुए हैं। फिलहाल एक बड़ा सवाल ये है कि मात्र चौरासी लोग ही सफल होते हैं, बाकी के सारे के सारे पद जो होते हैं वो रिक्त जाते हैं और इनको अगली भर्ती के लिए मतलब प्रोसीड कर दिया गया है, अग्रेणित कर दिया गया है। अब इसके बारे में जो भी अपडेट होगी वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। फिलहाल जो कुछ भी चीज़ें आपके सामने थी इसके आधार पर जो भी कंक्लूजन हो सकता था वो मैंने आपके सामने रख दिया है। इसका सही जवाब आयोग ही दे सकता है कि सेक्शनल कट ऑफ लगाई गई है या ऑल ओवर कट ऑफ लगाई गई है, या फिर ये जो पूरा मैटर है उसमें ऐसा है कि अभ्यर्थी जो हैं वो अपने द्वारा निश्चित की गई कट ऑफ को पार ही नहीं कर पाए। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।